हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अपने फ़ोन में फेस लॉक को लगा सकते हैं, वो भी सैमसंग गैलेक्सी M20 में और या फिर सैमसंग के किसी भी डिवाइस में लगा सकते हैं सेम इंस्ट्रक्शन फॉलो करके। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा सेटिंग में, तो मैं इसको फटाफट से ओपन कर लेता हूँ सेटिंग को। ये रहा मेरा सेटिंग। ओपन करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बैक करके मैं आपको दिखा देता हूँ, screen lock, allow display lock style, तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है फिंगरप्रिंट लॉक टाइप आपको दिखेगा ऊपर वाले फर्स्ट पे, उस पर क्लिक करना है। यदि आपने कोई पहले से लॉक लगा रखे हैं तो आपको इस तरीके का दिखेगा, नहीं लगा रखे होंगे तो इसको खोल के दिखा देता हूँ, ऐसा दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे face lock, fingerprint lock, pattern lock, different of lock लगा सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं फिंगरप्रिंट लॉक लगा चुका हूँ, पैटर्न लॉक लगा चुका हूँ। अगर आप किसी और लॉक को लगा रखे होंगे तो आपको करंट लॉक दिखाएगा, पर मैं फिंगरप्रिंट लॉक लगा रखा हूँ, वही दिखा रहे हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि इसमें फेस लॉक कैसा लगाएंगे। इसके लिए आपको इसको ओपन करना है। फ्रेंड्स, इसको ऑन करने के बाद आपको क्या करना है, बैक आ जाना है, फिर से बैक आना है और यहाँ पे फेस लॉक सर्च करना है सर्च बार में। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पे सर्च बार दिखेगा, यहाँ पे फेस लॉक लिखना है। जैसे फेस लॉक लिखेंगे तो आपको यहाँ पे फेस लॉक रिकॉग्नाइज आपको दिखेगा, यहाँ से फेस लॉक रिमूव डाटा दिखेगा। तो आपको सिंपली रिकॉग्नाइज पे क्लिक करना है, यहाँ से पैटर्न लॉक लगाना है, नीचे वाले ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद यस पे क्लिक करना है। आप चश्मा लगाते हैं या नहीं लगाते हैं, नहीं लगाते तो इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे फेस लगाइए। और यहाँ पे आपका फेस लगाते ही आपका जो फेस लॉक है वो सेट हो चुका है। तो गाइस, इसी तरीके से आप अपने फेस लॉक लगा सकते हैं। मैं एक बार लगा अब इसको ऑफ करके दिखा देता हूँ। मेरा हो चुका है। अब मैं यहाँ पे फेस दिखाऊंगा तो मेरा ऑन होता है या नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं मेरा ऑन हो चुका है, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, ये देख सकते हैं। बस मैं आपको इसको बस आपको इसको पावर बटन को ऑन करना है और जैसे फेस लॉक यहाँ पे डिटेक्ट करेगा वो खोल देगा। आप देख सकते हैं डिटेक्ट कर लिया और ये ऑन हो गया। तो ये सामने कैमरा आ रहा है, इस वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, वरना ये फटाफट से खुलता है। तो आप देख सकते हैं फटाफट ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है।
तो आप यहाँ से आप देख सकते हैं ये डिटेक्ट कर लिया। तो इसी तरीके से आप भी फेस लॉक लगा सकते हैं, हटा सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसा लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।